हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel AYURVEDIC TIPS में आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बालों को घने, काले व लंबे बनाने के लिए एक बहुत ही अचूक आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहा हूं। दोस्तों, इसके नियमित प्रयोग करने से जो सफ़ेद बाल हो गए हैं वो भी कुछ ही दिनों के बाद बिल्कुल काले हो जाएंगे। तो बहुत ही गुणकारी है, आप इसका ज़रूर प्रयोग करें। तो प्रयोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही में दोस्तों, नीचे दिए गए बेल आइकन को आप दबाना ना भूलें ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, अगर आप सभी आपके बालों को घने, काले व लंबे बनाना चाहते हो तो इससे बेहतर आयुर्वेदिक उपाय आपको और कहीं नहीं मिलेगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको इससे 100% फायदा होगा और आपके जो बाल सफ़ेद हो गए हैं वो भी धीरे-धीरे काले हो जाएंगे। तो ये इतना गुणकारी है कि आपको और किसी शैम्पू या कंडीशनर की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके प्रयोग करने से बाल मुलायम व चमकदार बनेंगे। तो इस प्रयोग के लिए आपको चाहिए नींबू और कच्चा आंवला। जी हाँ, सिर्फ दोनों ही चीज़ें आपको चाहिए। तो करना क्या है, सबसे पहले आप नींबू और आंवले का रस निकाल लें। इसके लिए एक एक नींबू और आंवला बहुत है। इन दोनों को अच्छी तरह से मिलाकर इसका मिश्रण तैयार कर लें। आप कम से कम पाँच मिनट तक इन्हें आपस में मिलाएं ताकि एक अच्छा मिश्रण तैयार हो सके। जब मिश्रण तैयार हो जाए तब इसको उंगलियों की सहायता से बालों की जड़ों में अच्छी तरह से लगाएं। इसको आप कम से कम सप्ताह में तीन बार जरूर लगाएं। छोटे बालों के लिए आप इसकी मात्रा को आधा कर लीजिए। तो इसके नियमित प्रयोग करने से बाल लंबे, घने व काले बनेंगे। बाल बहुत तेजी से बढ़ेंगे और चमकीले और मुलायमदार बनेंगे। तो दोस्तों, बहुत ही आसान और बहुत ही कारगर प्रयोग है। इसके नियमित प्रयोग करने से जो सफ़ेद बाल हो गए हैं वो भी काले हो जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ अन्य आयुर्वेदिक नुस्खों को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।